आप सब लोगों को मेरा नमस्कार, सबको मेरा प्रणाम, सत श्री अकाल। मैं देख रहा हूं दूर दूर तक जहां भी नजर जा रही है, इतने लोग इतने लोग इतने लोग आज आए हुए हैं, पूरे Punjab से लोग आए हुए हैं। इतनी भारी हूं, आप सब लोगों को मैं धन्यवाद करता हूं कि आप इतनी दूर से चल के इतना समय निकाल के आए, उसके लिए बहुत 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 शुक्रिया। आज मैं आपके बीच में Punjab के किसानों को सल्यूट करने के लिए आया हूं दिल्ली से। जिस तरह से केंद्र सरकार ने तीन काले कानून पास किए, मोदी सरकार ने तीन काले कानून पास किए, सबसे पहले उसके खिलाफ विरोध में आवाज निकली, Punjab से आवाज निकली। सबसे पहले Punjab के किसानों ने उन तीनों कानूनों की खिलाफत करनी चालू करी। Punjab के अंदर सबसे पहले आंदोलन उठा और वो आंदोलन दिल्ली पहुंचा। जो आग Punjab के अंदर आप लोगों ने लगाई, आज वो पूरे देश के अंदर आग लग रही है। सारे देश के किसान आज खड़े हो गए आप लोगों के साथ। आज मैं Punjab के किसानों को इसीलिए सल्यूट करने आया हूं। Punjab वीरों की धरती है, ये आज नहीं सदियों से जब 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 अन्याय हुआ देश के ऊपर या Punjab के ऊपर, Punjab के लोगों ने उसमें लीडरशिप ली है। और इस बार भी तीनों कानूनों के खिलाफ Punjab के किसानों ने लीडरशिप ली है। मैं सल्यूट करने आया हूं Punjab के लोगों को कि अब केवल Punjab के किसानों का आंदोलन नहीं बना, अब ये हर आदमी का, हर औरत का, हर बच्चे का आंदोलन बन गया है। और केवल Punjab में नहीं, मैं दिल्ली से आया हूं, दिल्ली के घर घर के आंदोलन अंदर ये आंदोलन पहुंच गया है। मैं भी सूरत गया था, सूरत में आम आदमी पार्टी बीजेपी से सत्ताईस सीट जीत गई है।
बीजेपी के गढ़ के अंदर, गुजरात बीजेपी का गढ़ माना जाता है, सूरत में आम आदमी पार्टी पहली बार चुनाव लड़ी और पहली बार में सूरत के अंदर कांग्रेस की जीरो, आम आदमी पार्टी की सत्ताईस सीट आई हैं। तो मैं अभी सूरत गया था, सूरत के लोगों ने मेरे को कहा कि सर अगर आप Punjab जाओ तो Punjab के लोगों ने को बोल देना पूरे गुजरात के किसान उनके साथ हैं। दिल्ली आपके साथ है, गुजरात आपके साथ है। थोड़े दिन पहले मेरी ममता बनर्जी से बात हुई, उन्होंने मेरे को कहा कि वेस्ट बंगाल के सारे किसान आपके साथ हैं। तो ये लोग जो बोलते हैं कि ये आंदोलन तो केवल एक दो राज्यों का आंदोलन है, ये एक दो राज्यों का आंदोलन नहीं है, ये पूरे देश के किसानों का आंदोलन है। और ये केवल देश के किसानों का आंदोलन नहीं है, ये हर भारतवासी का आंदोलन है, ये हर देशभक्त का आंदोलन है, इस देश के रहने वाले बच्चे बच्चे का आंदोलन है। इसके लिए मैं आज Punjab के लोगों का धन्यवाद करने आया हूं कि आप लोगों ने इसको शुरू किया। शुरू से मैं इस आंदोलन में मैंने केवल समर्थन नहीं किया, इस आंदोलन का हिस्सा बनके मैंने इस आंदोलन के अंदर भाग लिया। और आज उसको मेरे को हर्जाना ये हमें परेशान कर रही है मोदी सरकार, खूब परेशान कर रही है। अभी ये हमारी सारी पावर छीनने का कानून लेके आए हैं संसद के अंदर। जब Punjab से किसान दिल्ली की तरफ चले नवंबर के महीने में, तो हरियाणा के अंदर हर शहर में इनको रोका गया, इनके ऊपर पानी की बौछारें छोड़ी गई, बैरिकेड लगाए गए, आंसू गैस के गोले छोड़े गए, हर जगह इनको रोकने की कोशिश की गई। लेकिन Punjab के किसान कहां मानने वाले हैं। वो चलते गए, चलते गए, चलते गए, सारे अड़चन पार करते हुए, इनके बैरिकेड तोड़ते हुए, पानी की बौछारें पार करते हुए Punjab के किसान दिल्ली के बॉर्डर पे पहुंच गए। जब किसान दिल्ली के बॉर्डर पे पहुंच गए तो दोस्तों मोदी सरकार ने एक बहुत बड़ा षड्यंत्र रचा। उन्होंने बहुत बड़ी प्लानिंग करी। मोदी सरकार ने प्लानिंग करी कि इन किसानों को दिल्ली आने देते हैं, जब ये दिल्ली आ जाएंगे तो नौ स्टेडियम, नौ बड़े बड़े ग्राउंड इन्होंने प्लानिंग करी मोदी सरकार ने, उनको जेल बना देते हैं और उन जेलों के अंदर Punjab के सारे किसानों को डाल देंगे। वहां ये कई महीनों तक पड़े रहेंगे, इनका आंदोलन खत्म हो जाएगा। दोस्तों से अपनी दोस्तों अपनी किस्मत अच्छी थी, उन स्टेडियम को जेल बनाने की पावर मोदी सरकार को नहीं थी, वो हमारी सरकार को थी। ये किस्मत ही ऊपर वाले की कृपा है, वाहेगुरु जी की कृपा है कि स्टेडियम को जेल बनाने की पावर मोदी सरकार की नहीं थी। तो मोदी सरकार ने मेरे पास फाइल भेजी कि ये नौ स्टेडियम जेल बनाने हैं। मैंने पूछा क्यों बनाने हैं? बोले ये जो किसान आ रहे हैं इनको जेल में डालना है। तो दोस्तों हमने कहा हम नहीं जेल बन, जेल नहीं बनने देंगे। इन्होंने खूब फोन करे मेरे को, इन्होंने खूब दबाव डाला, खूब प्रेशर डाला, लेकिन हम नहीं झुके। अभी जरनैल सिंह ने पढ़ के बताया, मैंने फाइल पे लिख दिया किसानों का आंदोलन अहिंसक है, इनकी मांगे जायज हैं, मोदी सरकार तुरंत इनकी मांगे मान ले और हम इनको जेल नहीं बनने देंगे। दिल्ली पुलिस की अर्जी हम लोगों ने खारिज कर दी, हम लोगों ने कैंसिल कर दी। ये इतना गुस्सा हो गए, इतना गुस्सा हो गए मेरे से, मोदी सरकार खूब नाराज हो गई। और उसी का नतीजा है पिछले हफ्ते संसद के अंदर मोदी सरकार कानून लेके आई है कि दिल्ली के अंदर अब से सारी पावर kejriwal की नहीं होगी, दिल्ली के अंदर अब से सारी पावर मुख्यमंत्री की नहीं होगी, सारी पावर गवर्नर की होगी, एल जी की होगी। सारे निर्णय एल जी लेगा। वो हमारी सारी पावर छीनना चाहते हैं। उनको लगता है अगली बार जब जेल बनानी पड़ी तो फाइल फिर मुख्यमंत्री के पास नहीं एल जी के पास जाएगी। पर दोस्तों चिंता मत करना, आपका बड़ा भाई, आपका बेटा, मैं वहां पे लड़ रहा हूं इन लोगों से, छह साल से लड़ रहा हूं, मेरे को पता है इनसे कैसे लड़ना है। इनको कभी किसी हालत में किसानों के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लेने देंगे। जब तक दिल्ली में मैं हूं आप किसी बात की चिंता मत करना।
जब आंदोलन, जब बॉर्डर पे किसान आके रुक गए, उनकी सेवा करने के लिए हमारे सारे एम एल ए, जितने एम एल ए बैठे हैं, Punjab के सारे एम एल ए, हमारे एम पी Bhagwant Mann साहब, हमारे दिल्ली के सारे एम एल ए, दिल्ली के सारे एम पी, सबने वहां जाके सेवादार की तरह सेवा की। मैंने सबको बोल दिया, वहां जाओगे पार्टी का झंडा नहीं लेके जाना, पार्टी की टोपी नहीं पहन के जाना, पार्टी का नाम भी नहीं लेना, kejriwal का नाम भी नहीं लेना, सेवादार बनके वाहेगुरु जी का नाम लेके किसानों के बीच में जाके सेवा करना। इन्होंने सबने जाके रोज सेवा करी, और भी बहुत लोगों ने सेवा करी, केवल हमने नहीं, वहां पे और बहुत सारी जत्थेबंदियां हैं, सब लोग ने लंगर लगा रखा है। हमने दिल्ली सरकार की तरफ से वहां सारा पानी का इंतजाम करा, टॉयलेट का इंतजाम करा, हमने वहां पे लंगर का इंतजाम करा। फिर कई बच्चे आए एक दिन मेरे पास, बोले हमें अपने पिंड में बात करने में दिक्कत होती है, सिग्नल कमजोर है। हमने वहां पे फ्री वाईफाई का इंतजाम करा दिल्ली सरकार की तरफ से। जो जो हम कर सकते थे हमने किया। तो एक दिन आपने अखबार में पढ़ा होगा, मैंने सोचा मैं भी सिंघू बॉर्डर पे जाके किसानों से मिलके आता हूं। जब मैं अपने घर से निकला तो दिल्ली पुलिस ने मेरे को रोक लिया। दिल्ली पुलिस मेरे अंडर में नहीं आती, दिल्ली के मुख्यमंत्री के अंडर में नहीं आती। मेरे को मेरे घर के अंदर नजरबंद कर दिया, मेरे को चौबीस घंटे घर से नहीं निकलने दिया ताकि मैं सिंघू बॉर्डर पे जाके किसानों से ना मिल सकूं। लेकिन दोस्तों, मुझे कोई परवाह नहीं है, ये जो मर्जी अत्याचार करें, आप लोगों का लड़ाई, आप लोगों की लड़ाई जायज है, आपकी मांगे जायज हैं, आप सच्चाई के रास्ते पे चल रहे हो, अंत पंथ में जीत अपनी होगी। इन्होंने आंदोलन को, किसानों को बदनाम करने की कोशिश करी। कभी कहते हैं खालिस्तानी है, कभी कहते हैं आतंकवादी है, कभी कुछ कभी कुछ, किस्म किस्म के इल्जाम लगाए आंदोलन के ऊपर। लेकिन देश की जनता देख रही है, इनका एक भी नहीं चली। आम आदमी पार्टी ने इनके जितने बीजेपी के नेताओं ने गालियां दी, जितने बीजेपी के आगुओं ने हमारे किसानों को गालियां दी, आम आदमी पार्टी ने इनके ऊपर सत्तर केस कर रखे हैं, इनके सारे बड़े बड़े नेताओं के ऊपर केस कर रखे हैं। मुझे पूरी उम्मीद है ये जितने लोगों ने गालियां दी हैं, एक दिन ये सारे जेल जाएंगे जब आदेश पारित होगा। दोस्तों, सत्तर साल से इस देश के अंदर किसानों के साथ अन्याय हो रहा है, किसानों के साथ ज्यादती हो रही है। सत्तर साल से इतनी पार्टियां आई, लेकिन किसानों को धोखे के अलावा कुछ नहीं मिला। कभी कोई पार्टी आती है, कहती है हम नौकरी देंगे, कोई नौकरी नहीं देता। कभी कोई पार्टी आती है, कहती है हम कर्जा माफ करेंगे, कोई कर्जा माफ नहीं करता। लेकिन दोस्तों, ये तीनों कानून जो हैं, ये तीनों कानून ऐसे हैं कि अगर ये पा ये लागू हो गए तो किसानों का कुछ नहीं बचेगा, ना उनकी जमीन बचेगी ना उनकी खेती बचेगी। ये खेती उठा के बड़े बड़े पूंजीपतियों को, इनके जो दोस्त है, तीन चार दोस्त है, उनको उठाने की पूरी तरह इन्होंने तैयारी कर रखी है। आज से चार साल पहले जब Punjab में चुनाव हुआ था तो कैप्टन साहब ने भी बड़े बड़े वादे किए थे। किए थे कि नहीं किए थे? कैप्टन साहब ने कहा था स्मार्टफोन दूंगा, जिस जिसको स्मार्टफोन मिल गया जरा हाथ खड़ा करके दिखा दो, अपना फोन दिखा दो। कैप्टन साहब ने जिस जिसको स्मार्टफोन दिया है, किसी को नहीं मिला। कैप्टन साहब ने कहा था किसानों का लोन माफ करूंगा, कर्जा माफ करूंगा। किस किस का कर्जा माफ हो गया जरा हाथ खड़ा करके बता दो। कैप्टन साहब ने कहा था बुढ़ापा पेंशन ढाई हजार रुपए महीना करूंगा। जितने बुजुर्ग बैठे हैं, जिस जिसके ढाई हजार रुपए हो गए जरा हाथ खड़े करके बता दो। कैप्टन साहब ने कहा था हर घर में नौकरी दूंगा। किस किस को नौकरी मिल गई जरा हाथ खड़े करके बता दो। आज ये मैं कार्ड लेके आया हूं, ये कैप्टन साहब ने ये कार्ड बांटे थे नहीं बांटे थे? इस पे लिखा है बेरोजगारी भत्ता कार्ड, बेरोजगारी भत्ता कार्ड। इस पे लिखा है कैप्टन ने सौ चुकी हर घर एक नौकरी पक्की। कैप्टन ने सौ चुकी हर घर एक नौकरी पक्की। किस किस को नौकरी मिल गई?
दोस्तों, ये कार्ड कैप्टन साहब ने ये कार्ड बीस लाख लोगों के घर में बांटे थे। बीस लाख नौजवानों को ये कार्ड दिया था। कैप्टन साहब ने कहा था मेरे को वोट दे दो, मेरी सरकार बन गई तो मैं नौकरी दूंगा, ये कार्ड ले आना, कार्ड दिखा के मैं नौकरी दे दूंगा। आज Punjab के युवा उनके घर के चक्कर काट रहे हैं, एक आदमी को नौकरी नहीं मिली। मेरी आप लोगों से निवेदन है, ये कार्ड फेंकना मत, ये कार्ड रखे रखना। रोज सवेरे उठ के इस कार्ड को निकाल के देखना, यह आपको याद दिलाएगा कि आज से चार साल पहले एक आदमी आपको धोखा दे के वोट दे के चला गया। ये ये कार्ड आपको याद दिलाएगा कि किस तरह से कैप्टन साहब ने आपको झूठ बोल के वोट लिया। ये कार्ड फेंकना मत, अगले एक साल तक रोज सवेरे उठ के ये कार्ड देखना। मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि अगर कोई आपको धोखा देता है तो आप क्या करते हो? उससे बदला लेते हैं। कैप्टन साहब ने आपको धोखा दिया, एक साल के बाद उनसे बदला लेना है नहीं लेना है? लेना है नहीं लेना? हाथ खड़ा करके बताओ जरा। जिसने धोखा दिया पूरे Punjab को धोखा दिया, ना किसी को नौकरी दी, ना किसी को रोजगार दिया, ना किसी का लोन माफ किया, ना किसी की बुढ़ापा पेंशन लगाई। अभी दो दिन पहले एक टीवी channel, क्या नाम है आप, A B P, A B P Ganga, A B P channel वालों ने दो दिन पहले एक सर्वे किया था। देखा था, सर्वे आया था। क्या था सर्वे में? दो दिन पहले उन्होंने सर्वे किया था कि आज अगर चुनाव हो तो Punjab में किसकी सरकार बनेगी। सर्वे में आया है कि Punjab के लोग कह रहे हैं कि आज अगर चुनाव हो तो Punjab के अंदर आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी। मैं नहीं कह रहा, सर्वे में आया है, ए बी पी channel वालों ने सर्वे किया है। सर्वे के अंदर निकल के आया है कि आम आदमी party number one party है, आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी। तो दोस्तों, ये कार्ड संभाल के रखना, एक साल के बाद जब आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी, जिन जिन लोगों को कैप्टन ने ये कार्ड दिया था उनको आम आदमी पार्टी नौकरी देगी।
जिन जिन लोगों को कैप्टन ने यह कार्ड दिया था, जब तक नौकरी नहीं मिल जाती तब तक आम आदमी पार्टी की सरकार आपको बेरोजगारी भत्ता देगी। कैप्टन साहब ने जितने वादे करे, एक भी वादा पूरा नहीं किया। दिल्ली के अंदर हम भी चुनाव लड़े थे, दिल्ली के अंदर चुनाव के पहले हमने भी वादे करे थे। भाई साहब एक एक वादा पूरा किया, एक एक वादा पूरा किया। चुनाव दो, दिल्ली में चौबीस घंटे बिजली आती है, कोई पावर कट नहीं लगता, चौबीस घंटे बिजली आती है। और बिजली का बिल कितना आता है? ये मैं देख रहा हूं कई लोगों को यकीन नहीं हो रहा, मैं देख रहा हूं कई लोगों के चेहरे फक पड़े हैं अभी, उनको समझ नहीं आ रहा अरे ऐसे कैसे हो सकता है, बिजली का बिल जीरो कैसे आ सकता है। भाई साहब दिल्ली में तिहत्तर प्रतिशत लोगों का बिजली का बिल जीरो आता है, उनके घर बिजली का बिल नहीं आता, उनके घर बिजली का बिल नहीं आता, चौबीस घंटे बिजली आती है, चमत्कार है ये। और Punjab के अंदर इतना बिजली का बिल आता है। तो दिल्ली के अंदर अगर चौबीस घंटे बिजली आती है, दिल्ली के अंदर जीरो बिजली का बिल आता है, Punjab में बिजली का बिल जीरो होना चाहिए, नहीं होना चाहिए? ऐसे नहीं होगा, जोर से बोलना पड़ेगा। हाथ खड़े करके बताओ, बिजली का बिल जीरो होना चाहिए, नहीं होना चाहिए? दिल्ली में हो सकता है तो Punjab में क्यों नहीं हो सकता? कौन करेगा? कौन सी पार्टी करेगी? कौन सी पार्टी करेगी? चुनाव के पहले मैंने वादा किया था अपने लोगों को दिल्ली में कि मेरे को वोट दे दो, मैं स्कूल अच्छे कर दूंगा। आज दिल्ली के सरकारी स्कूल इतने शानदार हो गए, इतने शानदार हो गए, हमारे गरीबों के बच्चे इतने शानदार स्कूलों में पढ़ते हैं। आज हमारे गरीबों के बच्चे डॉक्टर बन रहे हैं, इंजीनियर बन रहे हैं, एडवोकेट बन रहे हैं। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, Punjab के स्कूल अच्छे होने चाहिए, नहीं होने चाहिए? कौन सी पार्टी करेगी? कौन सी पार्टी करेगी? चुनाव के पहले मैंने दिल्ली के लोगों को कहा था, हमको वोट दे दो, हम अस्पताल अच्छे कर देंगे। आज दिल्ली के अस्पताल इतने शानदार हैं भाई साहब, अगर पंद्रह लाख रुपए का भी ऑपरेशन हो, दिल्ली के अस्पताल में फ्री में होता है, एक पैसा नहीं लगता, सारी दवाइयां मुफ्त, सारे टेस्ट मुफ्त, सारा इलाज मुफ्त, सारे डॉक्टर मुफ्त, और इतने शानदार सरकारी अस्पताल हैं। Punjab में होना चाहिए, नहीं होना चाहिए? कौन सी पार्टी करेगी?
तो दोस्तों, एक साल है, एक साल के अंदर अब अपने को मिलके हम सब लोग गांव-गांव के अंदर, हर पिंड के अंदर, हर पिंड में जाएंगे, हर मोहल्ले में जाएंगे, हर गली में जाएंगे और आपके साथ मिलके एक नए Punjab का सपना तैयार करेंगे। अपने को नया Punjab बनाना है, अपने को खुशहाल Punjab बनाना है, अपने को एक ऐसा Punjab बनाना है जिसमें हर किसान खुश हो, हर मजदूर खुश हो, जिसमें हर व्यापारी खुश हो, हर आड़ती खुश हो, जिसमें हर आदमी, हर औरत, हर बच्चा खुश हो, जिसमें हर एक को अच्छी शिक्षा मिले, जिसमें हर आदमी को अच्छा इलाज मिले, जिसमें पैसे की तंगी की वजह से किसकी किसी की स्कूल बंद नहीं होनी चाहिए, किसी को अस्पताल इलाज नहीं बंद होना चाहिए। तो हम सब लोगों को मिलकर एक ऐसा Punjab बनाना है। अगले एक साल में हम सब मिलके एक ऐसे Punjab का सपना तैयार करेंगे। उसके बाद आम आदमी पार्टी की सरकार आएगी और आपके साथ मिलके Punjab को एक नया Punjab बनाएंगे, खुशहाल Punjab बनाएंगे। एक बार फिर से मैं Punjab के किसानों को कहना चाहता हूं, Punjab के लोगों को कहना चाहता हूं, हम तन मन धन पूरी तरह से, मैं, मेरी पार्टी, मेरी सरकार किसानों के साथ है और जब तक ये तीनों कानून मोदी सरकार वापस नहीं लेती, हम चैन से नहीं बैठेंगे। बोले सो निहाल।